पति हाथों से चल रहा है, लड़की इतनी सुंदर है, क्या कमी रही, पैसों का लालच देख लिया होगा इसके माँ बाप ने। इस
अच्छा, आपने कभी सोचा था कि इतनी खूबसूरत लड़की आपकी वाइफ बनेगी?
बिल्कुल सोच रखा था। सोच अच्छी रखोगे तो अच्छा ही होगा।
आप अपने फैमिली को बताई कि हमको विनोद जी से शादी करना है, इनका पैर नहीं है, ये बहुत छोटे से हाइट में है, तो फैमिली वाले का रिएक्शन कैसा रहा उस
मम्मी कहती कि तू देख उनके पैर नहीं है, पूरी लाइफ है, कैसे चलेगी, क्या बोलेंगे लोग।
अब कहते हैं कि पैसे का लालच देखा, पैसे, अरे तो भिखारी से कौन शादी करता है? भिखारी में कौन अपने, कोई बाप अपनी बेटी को भिखारी से शादी थोड़ी कर देगा। कमेंट आते कहते हैं अबे यार इसमें ऐसा देख क्या लिया, यही तो सोचो सोचो, दिमाग चलाओ अपना कि देख कैसा लिया। सो
मतलब मैं बहुत लकी हूँ, बहुत ज़्यादा लकी हूँ कि मैं इनकी वाइफ हूँ और इन्होंने आज तक मुझे किसी काम के लिए मना नहीं किया।
बाकी बहुत जल्दी ना अपनी वाइफ को भोजपुरी की हीरोइन बनाऊंगा, जलने वाला।
पैर नहीं होने के बावजूद घर का काम करना, बाइक चलाना, I think bullet भी चलाते हैं आप, बुलेट गाड़ी भी चलाते हैं।
मैंने कहा इतनी सुंदर लड़की है, ऊपर से मेरा साथ दे रही है, इतना प्यार कर रही है, और क्या चाहिए लाइफ में।
बताइए, आप तो बहुत ब्यूटीफुल हैं, बहुत लड़के आपके पीछे भी होंगे, तो आप उस सबको छोड़ करके आप बोली शादी हम विनोद जी से ही करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, मैंने सब लड़कों को साइड करा, मुझे नहीं कोई चाहिए, मुझे विनोद जी चाहिए।
इतने सारे थे।
हाँ ऑब्वियसली यार मेरे को ऑफर आते थे, बहुत ज़्यादा ऑफर्स आते
बहुत सुंदर है आपकी वाइफ।
मुझे भी आते थे, मुझे भी लड़कियों के ऊपर आते थे, आज भी आते हैं। इसको बोल दो एक बार, बोल दे कि हाँ एक्सेप्ट करो, देखो फिर।
नहीं है, मार डालूंगी।
मैं अपनी वाइफ की बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, वो मेरी बहुत रिस्पेक्ट करती है। मेरे अंदर अगर कमी होती ना तो सबसे पहले मेरी वाइफ इतनी खुश नहीं होती मेरे साथ, है ना। ये तो लोगों का कहना है कि अक्सर लोग जलते भी हैं यार, पर्सनैलिटी से जलते हैं लोग।
दोस्तों अभी हम दिल्ली में हैं और मेरे साथ जिस कपल को आप फ्रेम में देख रहे हैं, दोस्तों ये सोशल मीडिया पे बहुत वीडियोस बनाते हैं, लोग बहुत पसंद करते हैं और इनकी स्टोरी जब आप जानोगे ना तो आप भी हैरान हो जाओगे। दोस्तों ये विनोद हैं और ये बहुत सारे टीवी शोज़ में भी जा चुके हैं, जैसे नच बलिए या बहुत बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज़ से भी मिल चुके हैं। अभी अपना खुद का यूट्यूब प्लेटफॉर्म बनाए, इंस्टाग्राम पे काम कर रहे हैं और बहुत लोग इनको पसंद कर रहे हैं। ये बगल में इनकी वाइफ है जो बहुत ज़्यादा प्यारी है। पहले हम विनोद से ही बात करेंगे। विनोद जी कैसे हैं आप?
मैं बहुत बढ़िया हूँ, आप कैसे हो?
हम भी ठीक हैं और शादी की बहुत बहुत बधाई।
Thank you so much, thank you.
तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि भाई आपकी शादी अभी हाल में हुई है, I think सात आठ मंथ हो चुका है, और हम सोशल मीडिया पे जब आपका वीडियो देखे तो हम सोचे एक बार आते हैं आपसे मिलते हैं, क्योंकि ये थोड़ा सा स्टोरी क्रिटिकल है, है ना?
हम्म हम्म हम्म, बिल्कुल।
कैसे कैसे मुलाकात हुई? आपका नाम क्या हुआ?
मेरा नाम हिमांशी गिरी है, लेकिन अभी मेरा सरनेम चेंज हो चुका है, अब ठाकुर हो चुका है।
ठाकुर, ठीक है। आप कहाँ से हैं बेसिकली विनोद जी?
मैं मैं तो बेसिकली बिहार का रहने वाला हूँ।
अच्छा, बिहारी बाबू है।
हाँ, बिहार।
अच्छा, आप बिहार के रहने वाले हैं और आप दिल्ली में भी रह रहे हैं, तो बिहार में कहाँ से हैं आप?
मैं बिहार में बेगूसराय का रहने वाला हूँ, बट जन्म मेरा दिल्ली का हुआ है।
दिल्ली मतलब जन्म करम दिल्ली का है ना?
हाँ, सब दिल्ली में, हाँ जी।
ठीक है, आप कहाँ से हैं मतलब?
मैं यूपी से हूँ, लेकिन अभी मैं दिल्ली में रहती हूँ और यूपी में बुलंदशहर से हूँ।
अच्छा, बुलंदशहर से। तो कैसे मुलाकात हुई आपकी?
मुलाकात, देखो मुलाकात किसी ना किसी, वही है कि भगवान कुछ ना कुछ स्टोरी बना ही देता है। और मुलाकात मेरी हुई ऐसे कि मेरी मम्मी छठ पूजा कर रही थी, ये वहाँ पे छठ पूजा देखने के लिए आई हुई थी।
अच्छा।
वहाँ पे इसने मेरे को देखा, मैंने इसको देखा। एक्चुअली पीछे से बैकग्राउंड मेरा टीवी आर्टिस्ट वाला है, मैंने टीवी शोज़ किए हैं, मैं इंडियाज़ गॉट टैलेंट सीज़न 2 का फाइनलिस्ट हूँ, नच बलिए सीज़न 6 किया हुआ है मैंने, बहुत अच्छे लेवल पे किया हुआ है।
जी जी बिल्कुल।
तो जब मैं आया था तो एक, क्योंकि ये मेरे एरिए से ही थी तो इसको भी कहीं ना कहीं पता था कोई ऐसा लड़का गया है कि वहाँ पे टीवी में शोज़ वगैरह किया है, तो देखने कहीं ना कहीं बहाने से आई थी मेरे को भी।
अच्छा।
तो मैंने इनको देखा, देखने तब बट सिर्फ नज़रें मिली थी, ऐसा कुछ नहीं हुआ था। बट इसके कहीं ना कहीं इसके मन में था कि मेरे से मिलने का, तो मेरी डांस एकेडमी में ये आई अपने,
अच्छा, मतलब ये मिलना चाहती थी आपसे, है ना?
हाँ मेरे से मिलना चाहती थी। फिर इसको डांस का शौक़ भी था, तो अपने पेरेंट्स के साथ में आई। आने के बाद इसने डांसिंग ज्वाइन करी।
अच्छा।
हाँ, डांस, फिर थोड़ा कहीं ना कहीं कहते हैं ना कि मेरे लिए तो सब कुछ नॉर्मल होता है, जो भी मैं करता हूँ वो सब नॉर्मल होता है मेरे लिए, बट इसको मेरे अंदर वो चीज़ें बहुत अट्रैक्ट करती गई कि भाई जैसे सेल्फ कुछ भी करना, सेल्फ कुछ भी काम करना, थोड़ा सा ये मोटिवेशन इसको मिला इस चीज़ को लेके। फिर थोड़ा जो मेरा नेचर है, मेरा जो बात करने का तरीका, वो इसको अच्छा, कहते हैं ना कि कुछ चीज़ किसी को भा जाती है, तो बस मैं इसको भा गया। ऐसे ही धीरे धीरे बात बनी हमारी। फिर देखो सिंपल सी बात है कि मुझे पता है कि मेरे अंदर कुछ कमी नहीं है, लेकिन क्या होता है ना कि दूसरे वाला ना हमेशा अपने आप को देख के ऑब्जर्व करता है कि यार ये इसमें मेरे से कुछ कमी है। कि तो दो हाथ और दो पैर वाले इंसान है ना, तो उन उनकी नज़र में मेरे अंदर कुछ कमी है।
देखिए, जैसे कि आपका ये जो आ, मतलब एक पैर I think नहीं है, दोनों नहीं है, तो ये क्या बचपन से ही ऐसा है?
मेरा जन्म ही ऐसे हुआ और इस चीज़ का कोई गम नहीं है, क्योंकि भाई मेरे को तो भगवान ने ऐसा भेजा है ना। अब लोग नीचे भाई धरती पे आया, लोग मेरे को चाहे कम दिखाएं या कुछ दिखाएं, तो मैं कोशिश हमेशा ये रखता हूँ, हमेशा यही करता रहता हूँ और लोगों को भी यही चीज़ बता बताता रहता हूँ कि भाई जो चीज़ मैं हाथ से कर लूँगा वो आप पैर आप आप हाथ से नहीं कर सकते ना। तो सिंपल सी बात है कि भाई मैं जो पैरों से नहीं कर सकता वो आप हाथों से नहीं कर सकते, और जो मैं हाथों से कर लूँगा वो अपने हाथ से कर ही नहीं पाओगे। तो अदला बदली हो गई ना, तो कमी तो मेरे हिसाब से मेरे को किसी चीज़ में नहीं लगी।
देखिए विनोद जी, सबसे पहले मुझे ये पता है कि आप बहुत कुछ देखे हैं अपने लाइफ में, और आपने टीवी शोज़ या बड़े-बड़े लोगों से आप मिले भी हैं। शायद ये आपके लिए आसान होगा कि हमको कोई प्यारी सी खूबसूरत सी लड़की मिल गई जिससे मेरी शादी हो गई है। बट मुझे लगता है ये आपके लिए बहुत मुश्किल होगा क्योंकि दुनिया से लड़ना, समाज से लड़ना एक महिला को बहुत दिक्कत हो जाती है। तो मुझे ये बताइए कि कैसे प्यार कैसे इनसे हुआ? <laughs> ये बताइए।
हाँ, तो मैं
आप, आप यूपी की हैं, ये बिहार के हैं, आप लोग दोनों कोई दिल्ली में रहते हैं, तो कैसे क्या-क्या हुआ?
जैसे कि विनोद जी ने बताया कि हम छठ पूजा पे मिले थे, तो क्या हुआ मतलब मैं इनकी फ़ैन थी।
अच्छा, वो हमेशा से?
हाँ, हमेशा से मतलब मैं स्कूल टाइम से बहुत छोटी थी, उस टाइम से मैं फ़ैन थी। तो इन्होंने हमारे घर के नियर बाय मतलब डांस परफॉर्मेंस किया था।
अच्छा।
तब से मैं काफ़ी कि मम्मी मुझे ना इनसे मिलना है, मुझे बहुत अच्छा लगता है कि ये हाथों से डांस करते हैं।
अच्छा।
तो मम्मी ने बोला अच्छा ठीक है। मैंने कहा मम्मी मुझे ना डांस अकेडमी जाना है और पापा जी मुझे एडमिशन कराओ। तो मेरे पापा बहुत सपोर्टिव हैं, तो उन्होंने मुझे बोला कि मतलब मेरी मम्मी को बोला कि पिंक बाबू आप जाओ और एडमिशन कराओ लड़की का। तो फिर मेरी मदर लेकर आई और हम लोग मतलब मैंने ज्वाइन करी डांस एकेडमी। फिर मैं काफ़ी मतलब इनको देखती रहती थी कि यार ये बहुत मतलब बहुत ज़्यादा अच्छे हैं नेचर वाइज भी, और मतलब सब काम करते हैं और सब इनको ये बोलते हैं कि यार तुम मतलब इतने सारे काम कैसे कर लेते हो। तो मैं इनसे पूछती थी वो चीज़ कि आपको चलने में दिक्कत नहीं होती, आपके पैरों में नहीं लगती? तो इन्होंने मुझे सब चीज़ बताई, वो चीज़ मुझे बहुत पसंद आई। फिर मुझे ना थोड़ा सा लगाव होने लग गया क्योंकि मैं पूरे दिन इनके साथ रहती थी, ये मेरे घर आते थे।
जब डांस आप साथ में आप लोग डांस करते थे तो ठीक है।
तो हम इवेंट्स वगैरह पे भी जाते थे।
और ये डांस कहाँ पे कर, दिल्ली में कहाँ पे?
हाँ, हमारी हमारी डांस एकेडमी है इधर।
इसी के ऊपर में?
तो मतलब मैं डांस एकेडमी आई, फिर मुझे लगाव हुआ, हम लोग इवेंट्स पे भी साथ जाते थे, रहना सहना। तो फिर क्या हुआ मतलब अभी मेरी स्कूल मतलब ये मेरे को स्कूल से भी लेने आते थे और छोड़ने भी जाते थे। तो मुझे बहुत लगाव हुआ, मैंने कहा यार मेरी शादी होगी ना तो मैं इन्हीं से शादी करूँगी।
मतलब आपको ऐसा लगने लगा?
हाँ, कि मैं शादी करूँगी तो इन्हीं से करूँगी, ये बहुत अच्छे हैं।
अच्छा एक चीज़ बताइए, आप तो बहुत ब्यूटीफुल हैं, बहुत लड़के आपके पीछे भी होंगे, तो आप उस सबको छोड़ करके आप बोली शादी हम विनोद जी से ही करेंगे?
बिल्कुल बिल्कुल, मैंने सब लड़कों को साइड करा, मुझे नहीं कोई चाहिए, मुझे विनोद जी चाहिए।
इतने सारे थे।
हाँ ऑब्वियसली यार मेरे को ऑफर आते थे, बहुत ज़्यादा ऑफर्स आते
क्योंकि बहुत सुंदर है आपकी वाइफ।
मुझे भी आते थे, मुझे भी लड़कियों के ऊपर आते थे, आज भी आते हैं। इसको बोल दो एक बार, बोल दे कि हाँ एक्सेप्ट करो, देखो फिर।
नहीं मार डालूँगी, ऐसा नहीं है। हाँ तो फिर मतलब हम लोगों ने, मैंने इनसे बोला कि मैं आपसे प्यार करती हूँ और मैं आपसे शादी करना चाहती हूँ। तो ये थोड़ी अ, थोड़ी देर के लिए एकदम साइलेंस हो गए कि यार ये बोल क्या रही है कि बाबू ये लाइफ बहुत बड़ी है और तुम्हें ऐसा नहीं लगता कि मतलब अ, मैं कैसे चलता हूँ या तुम्हें लगेगा कि यार मैं कैसे चलूँगी।
मैंने कहा नहीं। तो इन्होंने बोला लोग बहुत लोग हैं और बहुत लोग तुम्हें बोलेंगे तो तुम सबको फेस कर लोगी? मैंने कहा बिल्कुल, मैं लड़ाई भी कर सकती हूँ, आप आपसे शादी करूँगी। मैंने ज़िद की। तो इन्होंने बोला अच्छा ठीक है चलते हैं देखते हैं, अभी तो डांस करते हैं और हम आगे चलते हैं।
मैंने हवा में बात उड़ा दी, मैंने कहा कोई नहीं, थोड़ा थोड़ा जोश है, थोड़े दिन।
मतलब क्योंकि प्रपोजल आते थे लड़कियों के आपको, है ना?
मेरे को तो बचपन से आते हैं।
सच में?
सच में मैं कह रहा हूँ, अगर कोई देखो, मैं वही चीज़ तो बता रहा हूँ ना कि हम जब एक बार किसी को देख के जज नहीं कर सकते, जब तक हम उसको साथ में अपने टाइम थोड़ा स्पेंड नहीं करेंगे ना, तो मेरे साथ कोई भी जैसे रहा है ना, चाहे लड़की या लड़का, इवन मेरे फ्रेंड्स वगैरह, मेरे दोस्तों को भी ये पता है कि विनोद वो काम, हर काम कर सकता है जो हम नहीं कर सकते, तो उनको भी आज तक ऐसा फील ही नहीं हुआ कि मेरे अंदर कुछ कमी है।
नहीं कर सकते। अच्छा। कमी है, बिल्कुल।
हाँ, तो वही सेम लड़कियों में भी वही चीज़ होता है कि यार एक बार देखती है, मिलती है, जब उन बात करते करते उनको लगता है कि यार इसमें तो कोई कमी नहीं है। ऐसा नहीं है, पहले भी प्रपोजल आए हैं लेकिन मैंने यहाँ से उड़ाया, क्योंकि मेरे को लाइफ में ना जो एक चैलेंज मिला हुआ है ना, कि मुझे भगवान ने जो नीचे तो भेज दिया ऐसा, लेकिन जो लोगों ने चैलेंज दिया है तो उस चैलेंज को मैंने ले रखा है। और मैंने उनको ये चीज़ दिखाना था कि इस बॉडी, जो भगवान ने मुझे बॉडी दी है ना, इस बॉडी को लेके ही मैं दुनिया में नाम रोशन करूंगा और ये चीज़ दिखाऊंगा कि हाथ पैर होने से कुछ नहीं होता, हौसला और दिमाग ये बहुत बड़ी चीज़ होती है।
बिल्कुल, देखिए क्योंकि इनका जब सोशल मीडिया पे हम वीडियो देखें तो जो एनर्जी से ये वीडियो बनाते हैं, जो एनर्जी से ये डांस करते हैं और जो सारी चीज़ें करते हैं ना, वो शायद नॉर्मल इंसान भी नहीं कर पाएगा। मतलब उसमें भी हौसला होना चाहिए, ताकत होना चाहिए, वो मन से स्ट्रांग होने चाहिए, तभी वो भी वो काम कर पाएगा। क्योंकि ये अपना सारा काम करते हैं। देखिए पैर नहीं होने के बावजूद घर का काम करना, बाइक चलाना, I think bullet भी चलाते हैं आप, बुलेट गाड़ी भी चलाते हैं, गाड़ी फोर व्हीलर भी चला लेते हैं।
सब चला लेता हूँ, फोर व्हीलर चला लेता हूँ। और मैंने एक रिकॉर्ड बनाया था, मैं दिल्ली के इंडिया गेट से मुंबई के गेटवे ऑफ इंडिया तक मैं चालीस दिन में व्हील चेयर से पैदल चला गया था।
अच्छा, और आप हाथों से बहुत तेजी में दौड़ते हैं, है ना?
हम्म। हाथों से तो वर्ल्ड रिकॉर्ड है ही मेरा।
मतलब इतना बताइए, इतना बड़ा बड़ा काम करके बैठे हैं तो ऑब्वियस सी बात है खूबसूरत लड़की मिलनी ही थी।
बहुत सारे।
अच्छा एक चीज़ बताइए, ऐसे तो ल, मतलब माँ बाप का सपना होता है बेटियों के लिए, खासकर लड़कियां किसी को भी चूज़ कर ले, बट माँ बाप का सपना होता है कि भाई हमको अपना दामाद अपने पसंद का ढूंढना है, बहुत मुश्किल हो जाता है उस वक्त। तो जब आप अपने फैमिली को बताई कि हमको विनोद जी से शादी करना है, इनका पैर नहीं है, ये बहुत छोटे से हाइट में है, तो फैमिली वाले का रिएक्शन कैसा रहा उस वक्त?
अम, हम लोग बाहर थे दोनों उसी टाइम पर, हम लोग कहीं गए हुए थे थोड़ा कुछ खाने पीने, तो मतलब मैंने कोर्ट मैरिज पहले ही कर ली थी और ये मैंने
अच्छा, कोर्ट मैरिज आप पहले ही कर लिए थे?
कर ली थी और मैंने घर पर मतलब किसी को बताया नहीं था।
तो हम लोग बाहर कुछ खाने के लिए गए थे, तो मेरे माइंड में यही आया कि पापा मम्मी है ना रिश्ता ना ढूंढें और मैं उनको पहले ही बता देती हूँ, क्योंकि उस टाइम पे मेरी शादी की बातें चलने लग गई थी कि हाँ अब हम शादी करेंगे, हमारी लड़की बड़ी हो गई है।
अच्छा, अच्छा। अच्छा, ऐसे इंटर कास्ट है या सेम कास्ट है?
नहीं, इंटरकास्ट है।
इंटर कास्ट है।
इंटर कास्ट है।
हम्म।
तो इंटर कास्ट भी था और प्रॉब्लम भी थोड़ा सा था, तो फैमिली वाले फिर क्या बोले, मार देंगे, काट देंगे, ऐसा तो कुछ नहीं हुआ?
<laughs> मैं बताती हूँ एक्चुअली क्या हुआ कि हम लोग, मैंने फ़ोन किया पापा को, तो मैंने बोला पापा आपसे एक बात करनी है। तो हमारी जो मॉम है ना वो थोड़ी बहुत ज़्यादा गुस्से वाली है, तो पापा से ज़्यादा प्यार है मुझे। और तो फिर मैंने पापा को बोला पापा मुझे आपसे बात करनी है। पापा कहते हैं हाँ बिट्टू बोलो। तो मैंने कहा मम्मी कहाँ पर है, मम्मी पास में तो नहीं है ना? तो कहते नहीं मम्मी पास में नहीं है, मम्मी किचन में है, आप बताओ क्या बात है। मैंने कहा पापा मैंने शादी कर ली। पापा एकदम चुप हो गए। फिर पापा कहते आ, क्या बोल रहे हो आप, पता है? मैंने कहा हाँ पापा मैंने शादी कर ली। अच्छा किससे की? मैंने कहा मैंने विनोद सर से शादी कर ली। अच्छा अभी क्या कहना चाहते हो? मैंने कहा मैंने कोर्ट मैरिज कर ली है। तो कहते कि अभी क्या करना है अभी वो बताओ। मैंने कहा पापा मैं ये चाहती हूँ आप मेरी धूमधाम से शादी कराओ। तो पापा कहते सॉरी बेटा हम नहीं करा सकते, लेकिन आप खुश रहो जाओ। फिर मतलब मैंने फ़ोन कट किया और मैं बहुत रोई, बहुत रोई, बहुत ज़्यादा। फिर मैं इनके साथ घर आई, फिर मैंने बार बार कॉल्स करने की कोशिश करी। लोगों ने पापा को बहुत बोला कि तुम्हारी बेटी ने नाक कटवा दी, ये है वो है, मार डालो, ये करो। और मम्मी को भी बहुत बड़ा झटका लगा। तो मेरी मम्मी इनके घर आई कि ऐसा क्यों किया। मैंने कहा मुझे है ना इनसे प्यार है और मुझे पता है ये इनके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि मुझे इनकी सबसे अच्छी लाइन वो लगती है जिस चीज़ का सुख ही नहीं देखा मैंने तो उसका दुख मना कर क्या करूं। और फिर मैं इनके साथ बहुत कम कंफर्टेबल हूँ, बहुत ज़्यादा। तो फिर मम्मी कहती कि तू देख उनके पैर नहीं है, पूरी लाइफ है, कैसे चलेगी, क्या बोलेंगे लोग कि पति हाथों से चल रहा है, लड़की इतनी सुंदर है, क्या कमी रही, पैसों का लालच देख लिया होगा इसके माँ बाप ने, इसने पैसों देखे होंगे। मैंने कहा मुझे फ़र्क नहीं पड़ता मम्मी, बस आप चाहे अभी मुझे गालियाँ दो चाहे मारो, वो आपका एक आशीर्वाद है, वो मैं अपने पास रख लूँगी, लेकिन मुझे इनके साथ ही रहना है। फिर मम्मी पापा ने बोला कि चलो ठीक है खुश रहो, लोगों ने बहुत बोला बहुत। फिर हमारी चौदह मार्च को हमने सोचा कि हम एक रिसेप्शन रखते हैं, शादी तो हो गई।
शादी के
तो फिर मैंने अपने रिलेटिव्स को भी बुलाया, कुछ रिलेटिव्स पापा के साइड के आए, मम्मी के साइड के बहुत ज़्यादा कट्टर है जिसे बोलते हैं एकदम बहुत गुस्से वाले।
और इनके साइड के रिलेटिव्स भी आए। तो फिर हमने रिसेप्शन में वीडियोस वगैरह बनाई, फिर हमारी एक वीडियो बहुत वायरल हुई, बहुत। तब से हम लोग इंस्टाग्राम पे वर्क करने लग गए।
अच्छा। अच्छा, इंस्टाग्राम पे आप कब से काम करें, कितना साल हो गया?
साल तो मतलब हो नया नया मतलब
कुछ नहीं, नया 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 किया है।
फिर भी कितना,
चौदह मा चौदह मार्च से लगा लो आप।
हाँ, मेन चौदह मार्च,
शादी के बाद से आपने वीडियो बनाना शुरू किया?
मेन मेन चौदह मार्च के बाद से।
वीडियो हम्म चौदह मार्च के बाद। पहले बनाते थे लेकिन एक दो, जैसे मतलब हमें इतना कुछ वो नहीं था, हमारा डांस एकेडमी स्टूडियो है तो हम लोग उसी में बिजी थे।
टाइम पास के लिए कोई।
लेकिन जब हमने देखा कि अरे वाह व्यूज़ आ रहे हैं, हमारी जोड़ी को इतना पसंद कर रहे हैं लोग, तो
सबसे पहले तो लोगों की थोड़ा नज़र चेंज कर दूं कि भाई अगर हमारे अंदर कुछ कमी होती या मेरे अंदर कुछ कमी होती तो इतने लोग मुझे पसंद थोड़ी कर रहे होते।
जी बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि बहुत जल्दी आप लोग का I think Instagram पे फाइव लाख होने वाला है, फाइव लाख है ना?
सबसे बड़ी बात तो ये है। हाँ हाँ, पाँच लाख फॉलोवर, फॉलोवर तो चलो एक वो है, मेन है कि भाई पब्लिक का इतना प्यार मिल रहा है, जेन्युइन पब्लिक बहुत ज़रूरी है।
प्यार बहुत मिलता है
नहीं तो मैंने बहुत सारे ऐसे बड़े-बड़े यूट्यूबर्स भी देखे जो फालतू की बातें करके वो गेन करते हैं, लेकिन मेरे को, मेरे को चाहिए क्रीमी फॉलोवर्स, क्रीमी जो एक अच्छे लोग हो।
जी, गेन करते हैं।
फालतू के लोग तो दुनिया भर के हैं, पूरी दुनिया में है, तो मेरे पास फालतू लोग नहीं है, अच्छे लोग ज़्यादा हैं।
नहीं है, नहीं है, अच्छे लोग।
हाँ
अच्छा विनोद जी एक बात बताइए, जैसे आपने कहा कि हमारा डांस स्टूडियो है, हमारा अलग से भी कमाई है, तो अब इंस्टाग्राम पे आप लोग अच्छा कर लेते हैं, अच्छा कमाई हो जाता है ना,
हाँ, इंस्टाग्राम इतना अच्छा हो जाता है कि बहुत अच्छा हो जाता है।
स्टूडियो का ज़रूरत ही नहीं।
ज़्यादा बात बताऊंगा नहीं कितना हो जाता है। <laughs> सच में स्टूडियो बंद कर रखा है मैंने।
हाँ सच में हमारा स्टूडियो भी बंद है।
हाँ।
हाँ।
अच्छा, अभी आप लोग का इंस्टाग्राम यूट्यूब पे ही काम चलता है।
हम्म।
उसको पूरा मेरे को उसको क्रिएटर स्टूडियो बनाना है, उसे अभी क्रिएटर स्टूडियो में कन्वर्ट करूंगा मैं उसको। हाँ और क्या,
क्या बात है, मतलब मतलब अच्छा, जीवन में क्या बदलाव हुआ इनसे शादी करने के बाद, आपके जीवन में क्या बदलाव हुआ है?
बल्ले बल्ले हो गई।
नहीं ये सच में है, मतलब ऐसा नहीं है, मतलब मैं बहुत लकी हूँ, बहुत ज़्यादा लकी हूँ कि मैं इनकी वाइफ हूँ और इन्होंने आज तक मुझे किसी काम के लिए मना नहीं किया, चाहे वो मेरे फ्रेंड्स हो, चाहे मुझे शॉपिंग करनी है, चाहे मुझे कहीं घूमना है, चाहे मुझे वीडियोस बनानी है, बस ये ये बोलते हैं कि यार तू मेरी वाइफ है, ऐसा कोई काम मत छोड़ना जो मन की इच्छा रह जाए, सब कुछ करो अपनी लाइफ में, खुश रहो बस।
अच्छा।
देखो मैं अपने आप को अदर हस्बैंड से इसलिए अच्छा मानता हूँ क्योंकि मैं अगर मेरे साथ में रह के जो लोग मेरे, मेरे अंदर कमी निकाल रहे हैं ना, मैं उनके लिए ही ये मैसेज दे रहा हूँ कि मेरे अंदर अगर कमी होती ना तो सबसे पहले मेरी वाइफ इतनी खुश नहीं होती मेरे साथ, है ना।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ये तो लोगों का कहना है कि अक्सर लोग जलते भी हैं यार, पर्सनैलिटी से जलते हैं लोग, तो वही चीज़ है कि वो लोग
नहीं सोचते होंगे कि विनोद को इतनी खूबसूरत वाइफ कैसे मिल गई।
अरे कमेंट आते कहते हैं अबे यार इसमें ऐसा देख क्या लिया, यही तो सोचो सोचो दिमाग चलाओ अपना कि देख कैसा लिया। सो गाइस हर चीज़ पैसा नहीं होता, हर चीज़ फेस वैल्यू नहीं होती, हर चीज़ हाथ पाँव नहीं होते, दिल बहुत बड़ी चीज़ होती है। अगर आप अपने मुंह से, ये है ना, ये ये चीज़ हमें वहाँ पहुँचा सकता है, ये चीज़ हमें जेल में कहीं भी पहुँचा सकता है। इंसान के दिल से एक पल में उतर जाओगे आप, चाहे कितने भी सुंदर हो, अगर आपकी वर्डिंग अच्छी नहीं है ना, आप एक पल में इंसान के दिल से उतर जाओगे, वो इंसान आपको कुत्ते के भाव नहीं पूछेगा। तो सेम वही है कि दिल अच्छा होना चाहिए, किसी की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। तो मैं अपनी वाइफ की बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, वो मेरी बहुत रिस्पेक्ट करती है, और इसी वजह से अदर लोगों को ये चीज़ लगता है कि यार ये ऐसे कैसे हो रहा है। तो सबसे पहले कि अपने पार्टनर में कमी निकालना छोड़ दो, अपने आप को कंपेयर करके दूसरों को कम करना छोड़ दो कि वो हमसे कम है, ऐसा नहीं। बस सिर्फ अपने अंदर कॉन्फिडेंस ये रखो कि यार मैं किसी से कम नहीं हूँ बस। तो मेरा यही मानना है कि मैं किसी से कम नहीं हूँ, और मैं सबसे मेन चीज़, मैं अपनी फैमिली चला रहा हूँ और अपनी वाइफ को बहुत खुश रख रहा हूँ। आप खुश रख सकते हो तो आप रख के दिखाओ।
अच्छा, अभी सास ससुर आपके साथ हैं, मतलब प्यार से रहते हैं?
मेरे ससुर तो मेरे को पहले से ही बहुत प्यार करते थे, बट एक होता है ना यार, देखो माँ बाप कभी गलत नहीं होते।
उन्होंने इमेजिन नहीं करा था कि ऐसा भी हो सकता है।
हाँ, माँ बाप कभी गलत नहीं होते, वो मुझे पहले से ही पसंद करते थे। लेकिन कहीं ना कहीं होता है ना समाज, समाज क्या कहेगा, रिश्तेदार क्या कहेंगे, उनको वो कैसे हैंडल करेंगे, वो कैसे बताए। वो लोग तो यही एक ही सवाल था, उसके पैर नहीं है उसमें उसने क्या देखा, अब वो कैसे जवाब दे। आज जाके जब जब उन्होंने देख लिया ना, प्रैक्टिकल हो गया, भाई हमारा खुद का घर है, खुद का अच्छा बिजनेस है, हम काम वाम अच्छा कर रहे हैं, पैसा कमा रहे हैं, आज वो सबको बता सकते हैं कि आ जाओ और देख लो उसने शादी क्यों करी। अच्छा, सब कहते हैं कि पैसे का लालच देखा, पैसे, अरे तो भिखारी से कौन शादी करता है? भिखारी में कौन अपने, कोई बाप अपनी बेटी को भिखारी से शादी थोड़ी कर देगा। कोई भी लड़की किसी भिखारी से शादी नहीं करेगी, वो ये वो चाहेगी ना कि मेरा फ्यूचर अच्छा हो। तो सेम वही चीज़ है कि भाई इसने भी मेरे अंदर फ्यूचर देखा, इसने मेरा फेम देखा, सिंपल सी बात है, मैंने इसकी सुंदरता देखी, मैंने कहा इतनी सुंदर लड़की है, ऊपर से मेरा साथ दे रही है, इतना प्यार कर रही है, और क्या चाहिए लाइफ में।
अच्छा, आपने कभी सोचा था कि इतनी खूबसूरत लड़की आपकी वाइफ बनेगी?
बिल्कुल सोच रखा था, सोच अच्छी रखोगे तो अच्छा ही होगा।
अच्छा, कितनी लड़कियां प्रपोज की है आपको?
मैं सच बताऊं, मेरे को प्रपोजल बहुत आए, लेकिन सुंदर लड़कियां भी आई, बहुत सुंदर सुंदर लड़कियां आई, लेकिन कहीं ना कहीं ना मेरे अंदर एक चीज़ ये है कि मेरे को ना एक, मेरे को क्या यार, किसी को भी एक प्यार की ज़रूरत है, मतलब की ज़रूरत नहीं है।
लेकिन इतनी सुंदर लड़की नहीं की है।
तो बहुत सी लड़कियों के प्रपोजल आए, वो मतलब वाली थी, क्योंकि मेरा फेम था भाई, मैं 2010 से टीवी शोज़ वगैरह किया, तो फेस वैल्यू मेरा अच्छा था, लोग मिलते थे मुझसे, तो बहुत सारी लड़कियों को यही लगता था कि इसके थ्रू हम आगे बढ़ जाएंगे, लेकिन ऐसा कहीं नहीं है। आप में जब तक टैलेंट नहीं होगा ना, तो आप किसी के थ्रू आगे नहीं बढ़ पाओगे।
और ये एकदम सच्चा प्यार वाली थी नहीं?
मैं आपको रिजल्ट दिखा देता हूँ, अमिताभ बच्चन जी से आगे अभिषेक बच्चन जी नहीं बढ़ पाए, है ना।
जी।
तो सेम वही है, टैलेंट होना बहुत ज़रूरी है। ये था कि इसको मेरे से किसी चीज़ का लालच नहीं, सिर्फ प्यार की भूख है, और मेरे को इससे किसी चीज़ का लालच नहीं, मेरी फैमिली बना रही है, मेरे को बस और कुछ नहीं चाहिए। बाकी बहुत जल्दी ना अपनी वाइफ को भोजपुरी की हीरोइन बनाऊंगा, चलने वाला।
सही में?
हाँ अभी उतारूंगा भोजपुरी में।
तो भोजपुरी में फिर उतारिएगा तो फिर वही गंदे गंदे हीरो, गंदा समाज।
एक्चुअली अरे हीरो तो मैं रहूंगा ना, यही तो टास्क है हीरो।
हमारी अपनी खुद की एक मूवी आएगी।
हाँ हमारी खुद की मूवी आएगी।
अच्छा अच्छा विनोद जी, अगर कोई बड़ा एक्टर बोलेगा भोजपुरी का कि हम तुम्हारी वाइफ के साथ काम करेंगे
स्क्रिप्ट पढ़ाओ मुझे, स्क्रिप्ट पढ़ाओ पहले।
तब, अदरवाइज नहीं।
हाँ बिल्कुल। नहीं पैसे का लालच थोड़ी है, पैसा भगवान बहुत दे रहा है।
देखिए दोस्तों, एक चीज़ बहुत अच्छा है क्योंकि देखिए हम पटना से दिल्ली आए हैं और इन लोग की स्टोरी बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही बढ़िया है। दोस्तों जब कोई इंसान के शरीर में कमी होता है, बॉडी में कमी होता है, या दिव्यांग व्यक्ति खुद को सोचता है कि भाई हम तो कुछ कर ही नहीं सकते, अब तो हम फैमिली पर बोझ हो गए, लेकिन सोचिए ये 2010 से अकेले बहुत कुछ किए हैं। जब ये इनकी वाइफ इनके लाइफ में नहीं थी तब भी वो टीवी शोज कर रहे थे, बहुत पैसा कमा रहे थे। और ये जो हम जिस घर में खड़े हैं ना, ये भी उसी पैसे से खरीदा हुआ घर है, रेंट भी आता है, बहुत कुछ है इनके पास। और हाल मतलब जो भी हो जाए, बट एक लड़की किसी के पैसे से तो शादी नहीं कर सकती है, और पैसे से कितने दिन तक चलेगा किसी का भी।
नहीं कर
दिल अच्छा होगा और तभी जो प्यार है वही उसको जीवन तक खुशी-खुशी रख सकता है। ये लड़की की बहुत बहादुरी है भाई कि फैमिली से लड़ के झगड़ के शादी की, हालांकि फैमिली से भी इनको बहुत ज़्यादा प्यार था कि आज फैमिली इनके साथ है और सब लोग बहुत खुशी से हैं। देखिए इनका जो ये है, अ, बेडशीट है, ये हमको बहुत प्यारा लगा, बहुत अट्रैक्टिव लगा।
प्रमोशन वाले।
<laughs> प्रमोशन वाले जो भी हैं, बट इसमें आप दोनों हैं। ये पीलो कवर देखिए, और जोड़ी बहुत सुंदर है, बहुत प्यारी है, क्योंकि विनोद जी भी बहुत स्मार्ट हैं, स्मार्टनेस में कोई कमी नहीं है, बहुत अच्छे दिखते हैं, बहुत अच्छे हैं और दिल के बहुत स्ट्रांग है।
अब बताओ मैंने क्या गलत बोला था, निकल रही है ना आपके मुंह से तारीफ, अब बताओ।
नहीं, बिल्कुल आप बहुत स्मार्ट हैं, कोई कमी नहीं है। और एक चीज़ है कि इनका जो डायलॉग है, बहुत सारी चीज़ें ये अभी बैठ करके ऐसी ऐसी बात बोल रहे थे ना कि हम लोग को भी समझ में आया कि नहीं भाई, जिगरा हो तो भाई विनोद जैसा। इन्होंने कहा कि जो सुख हम देखे ही नहीं तो उस चीज़ का कमी हम क्या मनाए कि भाई मेरे पास था है ही नहीं या था ही नहीं। ये बचपन से ही ऐसे हैं, कूदते हैं, फानते हैं, बहुत स्ट्रांग है, जिम भी जाते हैं, एक्सरसाइज भी करते हैं। और बहुत लोग आपको जिम वाला वीडियो देख करके आपको फॉलो कर रहे हैं, पता है आपको?
हाँ जिम एक्चुअली मैं बताता हूँ, मैं अपने इंडिया को रिप्रेजेंट करता हूँ पैरालंपिक गेम्स में।
अच्छा,
मैं दो बार का नेशनल चैम्पियन हूँ, 2022 2023 का नेशनल चैम्पियन हूँ और इंटरनेशनल खेला हुआ हूँ। अभी आने वाले ओलंपिक्स में आप लोग मुझे देखोगे।
बाप रे, इतना टैलेंट है आप में।
टैलेंट बनाना पड़ता है ना, टैलेंट उबाल रहा हूँ, धीरे धीरे बना रहा हूँ।
अच्छा, ऐसा है कि भाई आपको कोई कॉम्पिटिट ना कर सके, है ना?
बिल्कुल करने यही होना चाहिए लाइफ में, है ना। देखो हर कोई इंसान रोटी खाता है, सो जाता है, लेकिन आप ये देखो ना मरने के बाद क्या दे के जाओगे, नीचे कुछ तो दे के जाना है ना। तो बस मैं यही चाह रहा हूँ कि कल को हम ऊपर जाएंगे ना तो ऐसा नाम करके जाएंगे कि हमें लोग याद रखें। तो सेम वही मैं करना चाह रहा हूँ।
अच्छा, आप बिहार से हैं, आप यूपी से हैं, हमारे बिहार यूपी के दर्शक को क्या कहिएगा?
बस यही कहूँगा कि बहुत जल्दी हम लोग यूपी की इंडस्ट्री में और बिहार की इंडस्ट्री में आने वाले हैं, क्योंकि मुझे लगता है कि भोजपुरी जो इंडस्ट्री है यूपी बिहार दोनों में छाई हुई है।
जी
हम लोगों को बस आपका प्यार और सपोर्ट चाहिए और पूरी फैमिलियर वाली मूवी दिखाएंगे, ठीक है।
वाह, बढ़िया।
और बड़े एक्टरों को यही कहना चाहता हूँ कि सावधान हो जाओ, एक नया एक्टर आ रहा है।
अच्छा, आप क्या कहिएगा मैम जाते जाते?
मैं सबसे पहले यही कहूँगी कि इंतज़ार करो, बड़ा धमाका होने वाला है, यूपी और बिहारी मिलने वाले हैं।
हाँ। मिल लिए।
जी बिल्कुल, और सभी लोग का दुआ है कि आप लोग ऐसे ही खुश रहें और बहुत आगे बढ़ें और आप लोग का जो प्यार है वो ऐसे ही बना रहे। ठीक है दोस्तों, आप लोग से यही कहूँगी कि भाई इनके प्यार, इनके जोड़ी को शेयर करें और वीडियो को दिखाएं कि भाई हमारे बिहार के भाई ने कमाल कर दिया है और इतने टैलेंटेड है कि पूरे देश में तहलका मचा हुआ है। बहुत काम कर रहे हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं। अभी फ़िलहाल दिल्ली में रह रहे हैं। बिहार के बिहार के बेगूसराय से हैं।
बिहार का बेगूसराय।
बहुत लोग नहीं जानते होंगे, है ना?
हाँ, मैं बिहार के बेगूसराय से हूँ।
चलिए अभी लोग जान गए हैं।
और बिल्कुल बिल्कुल। और RN news के जितने भी सब्सक्राइबर हैं उनको एक चीज़ और बोल दूं कि भाई मैं RN news पे आ रहा हूँ, ठीक है। तो भाई जितने भी सब्सक्राइबर हैं एक छोटा सा चैनल लिंक डाल देंगे, आप हमें भी सब्सक्राइब कर लेना, है ना?
जी बिल्कुल, देखिए इनका सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है और छः सात महीने से शादी जब से हुआ उसके बाद से इन्होंने काम करना शुरू किया है। हम यही कहेंगे कि इनके वीडियोस को देखिए, जा कर के इनके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इनको और सपोर्ट दीजिए कि ये और आगे बढ़े और हमारे देश का नाम रोशन करे।
क्योंकि यूपी बिहार की पब्लिक भी मैं चाह रहा हूँ कि अब हमें देखना स्टार्ट कर दे।
जी बिल्कुल बिल्कुल, तो खुद को यूपी बिहार वाले बोलिए तभी तो छुपाए हुए हैं।
हम्म। हाँ बिल्कुल। अरे तभी तो बोल रहा हूँ, मैं बिहार का हूँ भाई। कोई कोई यूपी बिहार से मेरे को कोई मीडिया आई नहीं थी कवर करने के लिए, आज आप लोग आए हैं और इतना बड़ा चैनल है तो भाई बताना तो बनता है ना। तो मैं प्रोफेशनली बेसिकली मैं हूँ ही बिहारी, I am बिहारी, सौ पे भारी, तो वही चीज़ है।
जी, एक बिहारी सौ पे भारी।
और ये बिहारी आ रहा है वहाँ पे,
लेकिन लेकिन ये आप पे बहुत सूट कर रहा है, एक बिहारी सौ पे भारी।
सौ पे भारी रियल में मैं मैं तो लाखों पे भारी हो रहा हूँ, क्योंकि पूरे इतनी चालीस करोड़, एक कितने एक सौ चालीस करोड़ है ना इनकी आबादी में मैं टॉप आता हूँ, नेशनल चैंपियन हूँ, तो आप समझ लो मैं कितनों पे भारी पड़ रहा हूँ।
चलिए शुक्रिया, बाकी में वीडियो शेयर कीजिएगा, इनके प्यार को दिखाइएगा, इनके टैलेंट को दिखाइएगा और इनके चैनल को भी सपोर्ट कीजिएगा। नमस्कार।